करोना वाइरस के संक्रुमन के चलते देश में 21 दिनों का लॉकडाउन चल रहा है इस बीच अब टेलीकॉम, रेगुलेरिटी, अथोरिटी ओफ इंडिया याने ट्राई ने सभी टेलीकॉम कंपनियों से अपने प्रिपेड रिचार्ज की वैलेडिटी बढ़ाने के लिए कहा है ट्राई ने रिलाइंस जियो, भारती एरटेल, वोडा फोन, आइडिया और भारत संचार निगम लिमेटेड याने बीएस अनल से कहा है कि वो अपने प्रिपेड पैक की वैदेता बढ़ा दे ताकि लॉकडाउन के बीच प्रिपेड यूजर को बीना कोई रुकावर्ट वोईस और डेटा सर्विसेज मिलती रहें 29 मार्ज को टेलिकॉम कंपनियों को लिखे इस पत्र के बारे में हमें अपने सोर्सेस के माध्यम से पता चला नियामक संस्था ने टेलिकॉम कंपनी से सभी जरूरी कदम उठाने को कहा है इस पत्र में सभी प्रिपेड सब्सक्राइबर्स का वैलिडिटी पीरिएट भी बढ़ाने को कहा गया है ताकि वे लॉकडाउन के बीज बिना रुकावट सर्विसेस का फाइदा ले सकें टेलिकॉम कंपनीयों पर नजर रखने वाली संस्था ट्राई ने कहा है कि प्रिपेड ग्राकों को बिना रुकावट टेलिकॉम सर्विसेस उपलब्द कराना प्रात्मिकता है और इस पर लिए जाने वाले फैसले की जानकारी उसे दी जाए बहरहाल ट्राई ने एक नोटिफिकेशन में कहा टेलिकॉमिनुकेशन सर्विसेस को आवशक सेवाओं में गिना जाता है और इसलिए इन्हें बंद नहीं किया जा सकता हाला कि लॉकडाउन के चलते सेल लोकेशन में कस्टमर सर्विसेस सेंटर और पॉइंट बुरी तरह प्रभावित हुए हैं बता दे की टेलिकॉम कंपनियों के 90 फीसदी ग्राहक प्रिपेड यूजर्स हैं इनके संख्या 80 करोड है महीं चल रहा है लॉकडाउन पीरियट पीम नरिंद मोदी ने देश में करोणा वाइरस के कम्यूनिकेशन ट्रांस्मिशन को रोकने के लिए 21 दिन के लॉकडाउन का अदेश दिया है अभी तक देश में 1000 से ज़्यादा संक्रमित लोगों की संख्या मिल चुकी है और 29 मौते हो चुकी है लॉकडाउन के चलते बाजार बंध है और लोगों को खासी कटनाईयों का सामना करना पड़ रहा है देश में लाखो दिहाडी मजदूरों ने अपने घरों को लोटना शुरू कर दिया है तो यह थी मेरी आज की खबर और निउस आप लोगों के लिए आपको यह यूस्फुल रही होगी और अगर यूस्फुल रही हो तो मेरे चैनल को कीजे सब्सक्राइब आगे भी एसी ही निउस को सबसे पहले देखने के लिए मेरे इसी चैनल पर वीडियो को कीजिए लाइक और कॉमेंट करके बताईए कि आपको यह नियूज अपने लिए यूस्फुल लगती है और क्या आपको ऐसा ही लगता है कि गॉवर्मेंट ने ठीक कदम उठाया है यह करके फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए इस्टे सेफ इस्टे हों इस्टे एनर्जेटिक अपना रखे ख्याल तिल देन बाबाई